मेन इंग्रेडिएंट है वो है मंगरेला, यानी कि कलौंजी जिसको हम बोलते हैं, ब्लैक सीड्स भी बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने कलौंजी का पाउडर बना के रख लिया है। गाइस, मुझे एक कटोरी कलौंजी की ज़रूरत नहीं थी, मुझे ज़्यादा क्वांटिटी में पिसना था बिकॉज मैं उसको स्टोर करके रखती हूँ और कम क्वांटिटी में ठीक से पिसता नहीं है, वापस आपको छानने की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसलिए मैंने इसको एक बार में ज़्यादा पिस लिया है और इसको मैं एयर टाइट कंटेनर में रख लूँगी। तो फ़िलहाल आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला जो स्टेप है आपको मैं बता दूं, यहाँ पे हमें कर्ड की ज़रूरत है और लोहे का बर्तन हाँ सफिशिएंट होगा। अगर आपके पास कोई और बर्तन है तो आप उसमें भी बना सकते हैं, बट लोहे का बर्तन अच्छा होगा। तो दो से तीन चम्मच आपको घर की दही लेनी है और आप मतलब मार्केट वाली भी ले सकती, खट्टी दही नहीं है, एक दिन पुरानी दही है तो बहुत खट्टी नहीं है। और दो से ढाई चम्मच मेरे हेयर लेंथ के हिसाब से मैंने लिया है। इसके साथ मैं डाल रही हूँ दो फुल बड़े चम्मच कलौंजी के पाउडर, यानी कि आप देख सकते हो इतना क्वांटिटी में मैंने यूज़ किया है। और ये जो मेरा कलौंजी है ये काफ़ी महीन पिसा हुआ है, पाउडर फॉर्म में है। अगर आपका दरदरा है तो आप उसको दोबारा चलाइए या फिर उसको किसी चीज़ से एक बार स्ट्रेन कर लीजिए, छान लीजिए, उसके बाद यूज़ कीजिए। तो मेरा ऑलमोस्ट काफ़ी ज़्यादा पतला था, मतलब महीन था, इसलिए मैंने इसको दो फुल चम्मच लिया है, दो से ढाई चम्मच लिया है। हमारा जो मेन चीज़ है यहाँ पे वो है कलौंजी पाउडर, इसलिए सारी चीज़ों से ज़्यादा हमें कलौंजी का पाउडर डालना है। तो जो पहला चीज़ हम यहाँ पे डाले थे वो है हेना पाउडर, वो है एक चम्मच। दूसरी चीज़ हम यहाँ पे आंवला पाउडर डाल रहे हैं। सारी जो चीज़ें हैं वो एक एक ही चम्मच डालनी है। और जो सबसे ज़्यादा था वो हमारा कलौंजी का था। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हिबिस्कस का जो फ्लावर होता है उसका पाउडर। आपके पास नहीं है उड़हुल के फूल के पाउडर को, तो आप इस जगह पे चुकंदर का जो होता है बीटरूट पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। पानी अपने हिसाब से ऐड कर लीजिएगा अगर आपको लगता है कि आपका हेयर पैक थिक हो रहा है तो। और गाइज बैकग्राउंड जो भी साउंड और नॉइज़ आ रहा है उसके लिए I am so sorry because construction हो रहा है, इस वजह से मैंने दो दिन तक वीडियो नहीं डाली और बहुत ही प्रॉब्लम हो रही है, तो प्लीज़ एक्सक्यूज़ कीजिएगा। यहाँ पे मेरे हेयर पैक को पानी की ज़रूरत थी तो इसलिए मैंने थोड़ा थोड़ा पानी मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। आप देख सकते हैं, बिल्कुल आपको भी इसी तरह ऐड करना है। अच्छे से मिक्स करना है आपको बराबर से। और उसके बाद आपको उसको छः से सात घंटे के लिए आप इसको बिल्कुल ढक के इसी तरह छोड़ दीजिए। आप अगर चाहो तो इसे ओवरनाइट भी रख सकते हो, बट मैंने यहाँ पे आ, करीबन सात घंटे तक ढक के रखा था। उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस है मैं आपको बताती हूँ। तो हमारा सात से आठ घंटे हो गए हैं, आप देख सकते हैं। और अब जो नेक्स्ट चीज़ है उसको आपको करने के लिए इसको डायरेक्ट आपको गैस पे चढ़ाना होगा, सिम करके, बिल्कुल लो फ्लेम पे।
और इस चीज़ को आपको अब रिड्यूस करना है, यानी कि थोड़ा कुक करना है। ऐसा नहीं है कि एकदम बिल्कुल गाढ़ा बना लेना है। आप चाहे तो इसमें पानी ऐड कर सकते हैं, बिल्कुल अगर गाढ़ा है आपका पैक तो। इसलिए मैंने पहले ही आपको थोड़ा ज़्यादा पानी डाल के ऐड करने के लिए बोला ताकि ये थोड़ा सा हमें जब लास्ट में ज़रूरत पड़े तो ये थोड़ा रिड्यूस हो सके और एक अच्छा काला कलर हमें मिल सके। इस स्टेज पे ये इतना अच्छा काला कलर आपको देगा, आप एक बार इसको ट्राई करो, आप देखना आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। लेकिन मैं बार बार बोलती हूँ कि फ़र्स्ट टाइम के यूज़ में बहुत ज़्यादा आप उम्मीद करोगे कि बिल्कुल काला जेट जैसा आ जाए, जैसा वो दिख रहा है, तो ऐसा नहीं होगा। आपको 50 से 60 परसेंट रिजल्ट मिलेंगे पॉजिटिव। और अगर आप नेक्स्ट टाइम यानी कि दो से तीन बार यूज़ करोगे तो आप देखोगे कि रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा। बट आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करो। आप ऐसा जितनी बार आप मेरी वीडियोस पे कमेंट करते हो कि नहीं हुआ रिजल्ट, तो आप बस एक बार ट्राई करके आते हो और आप बोलते हो कोई भी चीज़ है जो मैं बताती हूँ, हर्बल चीज़ें जो है वो केमिकल वाली तो है नहीं कि एक बार में ही आपको बिल्कुल काला कलर दे देगा, थोड़ा टाइम लगेगा। तो आप देख सकते हो हमारा जो हेयर पैक है रेडी हो गया है। गैस को बंद कर देना है, पानी बिल्कुल कम गया है। अब हमें इसे ढक के उतना देर रखना है जितने देर में ये नॉर्मल हो जाए, रूम टेम्परेचर पे आ जाए, ठंडा हो जाए। तो दो से तीन घंटे से अभी फिर हम रख देंगे, उसके बाद हम इसको अपने हेयर में लगाऊंगी। तो आप देखो बिल्कुल इसी तरह आप भी करना और अच्छा कलर आता है, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा और आप thank you मुझे बोलने वाले हो, because ये एक तरीका है मैंने ढूंढा है और इससे रिज़ल्ट मुझे काफ़ी अच्छे मिले। मैं ये नहीं बोल रही कि बहुत ही एकदम एक बार में बिल्कुल काले हो गए, नहीं, रिज़ल्ट मुझे सिक्सटी परसेंट अच्छे मिले हैं। तो कंटिन्यूस मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। मेरे हस्बैंड पे आप देखोगे उनके बाल बहुत पके हुए हैं तो उनको बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। तो अभी मैंने उन पे ट्राई किया था, लास्ट में मैंने थोड़ा सा डाला है कि मैंने उनके बहुत बाल पके तो उनके बाल पे मैंने लगा के दिखाया है, तो उनको सिक्सटी परसेंट फ़ायदा हुआ है। बाकी मैं उसको उनको नेक्स्ट टाइम और लगाऊंगी, फ़ायदा उनको और होगा। एक बार के लगाने के बाद ऐसा नहीं होगा बट कि एकदम काले हो गए, बट आप उसको रेगुलर लगाओगे तो ही आपको भी फ़ायदा होगा। तो हमारा हो चुका है अब ठंडा और अब लगाने के लिए रेडी है। और गाइज अगर आप मेरे चैनल पर बिल्कुल नए हैं, पहली बार आ रहे हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। और कहीं भी आपको वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम और इशू आ रही है, आपको समझने में दिक्कत हो रही है, तो आप कमेंट कीजिए, मैं आप सबके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगी। तो मिलती हूँ न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आप नेक्स्ट टाइम यानी कि दो से तीन बार यूज़ करोगे तो आप देखोगे कि रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा। बट आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करो। आप ऐसा जितनी बार आप मेरी वीडियोस पे कमेंट करते हो कि नहीं हुआ रिजल्ट, तो आप बस एक बार ट्राई करके आते हो और आप बोलते हो कोई भी चीज़ है जो मैं बताती हूँ, हर्बल चीज़ें जो है वो केमिकल वाली तो है नहीं कि एक बार में ही आपको बिल्कुल काला कलर दे देगा, थोड़ा टाइम लगेगा। तो आप देख सकते हो हमारा जो हेयर पैक है रेडी हो गया है। गैस को बंद कर देना है, पानी बिल्कुल कम गया है। अब हमें इसे ढक के उतना देर रखना है जितने देर में ये नॉर्मल हो जाए, रूम टेम्परेचर पे आ जाए, ठंडा हो जाए। तो दो से तीन घंटे से अभी फिर हम रख देंगे, उसके बाद हम इसको अपने हेयर में लगाऊंगी। तो आप देखो बिल्कुल इसी तरह आप भी करना और अच्छा कलर आता है, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा और आप thank you मुझे बोलने वाले हो, because ये एक तरीका है मैंने ढूंढा है और इससे रिज़ल्ट मुझे काफ़ी अच्छे मिले। मैं ये नहीं बोल रही कि बहुत ही एकदम एक बार में बिल्कुल काले हो गए, नहीं, रिज़ल्ट मुझे सिक्सटी परसेंट अच्छे मिले हैं। तो कंटिन्यूस मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। मेरे हस्बैंड पे आप देखोगे उनके बाल बहुत पके हुए हैं तो उनको बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। तो अभी मैंने उन पे ट्राई किया था, लास्ट में मैंने थोड़ा सा डाला है कि मैंने उनके बहुत बाल पके तो उनके बाल पे मैंने लगा के दिखाया है, तो उनको सिक्सटी परसेंट फ़ायदा हुआ है। बाकी मैं उसको उनको नेक्स्ट टाइम और लगाऊंगी, फ़ायदा उनको और होगा। एक बार के लगाने के बाद ऐसा नहीं होगा बट कि एकदम काले हो गए, बट आप उसको रेगुलर लगाओगे तो ही आपको भी फ़ायदा होगा। तो हमारा हो चुका है अब ठंडा और अब लगाने के लिए रेडी है। और गाइज अगर आप मेरे चैनल पर बिल्कुल नए हैं, पहली बार आ रहे हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। और कहीं भी आपको वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम और इशू आ रही है, आपको समझने में दिक्कत हो रही है, तो आप कमेंट कीजिए, मैं आप सबके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगी। तो मिलती हूँ न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।